नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Happy Investors के इस नए वीडियो में। आज के इस एपिसोड में मैं आपको एक सबसे पहले एक ऐसे स्टॉक के बारे में बताना चाहूँगा जिसमें आप सभी का कहीं ना कहीं कभी ना कभी इन्वेस्टमेंट रहा होगा, क्योंकि स्टॉक बहुत ही अच्छी सेगमेंट का है, अच्छी सेक्टर का है। अगर आप लंबी अवधि के लिए इन्वेस्ट करने वाले निवेशक यह है तो आपका इस स्टॉक के बारे में ज़रूर कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट कभी ना कभी रहा होगा, ठीक है। और जो स्टॉक का नाम है जिसकी मैं बात करने जा रहा हूँ उसका नाम है <clears throat> ITC, ठीक है। ITC stock की बात हो रही है आज यहाँ पर, और <clears throat> मैं उस स्टॉक पर एक अलग से वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मुझे ये स्टॉक में आपको मैं आज फंडामेंटल एनालिसिस या फिर टेक्निकल एनालिसिस तो थोड़ा बहुत कवर करूँगा। फंडामेंटल्स तो मैं जनरली इतना लंबा कवर नहीं करूँगा क्योंकि हम सब जानते हैं ITC के बारे में, ठीक है। क्या करती है, FMCG products बनाती है, FMCG products बनाती है, फिर क्या करती है, ये सिगरेट्स भी उनके आते हैं, ठीक है। और कई सारे बिजनेसेस हैं इनके जो फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स में आता है, ठीक है। ये सारे फंडामेंटल्स के रिलेटेड आपको वीडियो यूट्यूब में भी मिल जाएंगे। आज मैं आपको एक ऐसा इस स्टॉक को इसलिए कवर कर रहा हूँ क्योंकि ये स्टॉक हमें बहुत ही बढ़िया बाइंग और सेलिंग अपॉर्चुनिटीज़ देता रहता है टाइम टू टाइम, जो जिसका आप यूज़ करके शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करके, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टिंग करके पैसा कमा सकते हैं, ठीक है। तो बिना देर किए सबसे पहले जाते हैं चार्ट पर, और आज पूरा का पूरा सेशन हमारा मोस्टली चार्ट पर ही कवर होगा, ठीक है। तो जाते हैं हमारे ज़ीरोधा एप्लीकेशन के चार्ट पर, ठीक। तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का फिर से ज़ीरोधा एप्लीकेशन के चार्ट पर। इस एपिसोड में अगर आपने अभी तक ज़ीरोधा में अपना अकाउंट नहीं खुलवाया है और या फिर आपका कोई एग्जिस्टिंग ब्रोकर है, ठीक है, कोई भी कंपनी हो सकती है वो, कोई भी ब्रोकरेज फंड हो सकता है, अगर आप उसमें उनकी सर्विसेज से सेटिस्फाइड नहीं है तो आप ज़ीरोधा में भी अकाउंट खुलवा सकते हैं। मेरा पर्सनली फेवरेट है ज़ीरोधा, हमेशा की तरह मैं फिर से यही कहूँगा कि ज़ीरोधा मेरा फेवरेट है। मैंने सही सारे ब्रोकर यूज़ किए हैं, ठीक है। और मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट और ईजी लगा ज़ीरोधा का एप्लीकेशन काइट यूज़ करना। तो आप भी फ्री में अकाउंट खुलवा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है और आपको फ्री में अकाउंट खोल दिया जाएगा उस लिंक के थ्रू, ठीक। अभी चलिए बात करते हैं चार्ट की, ठीक है। चार्ट की अगर बात की जाए यहाँ पर तो आप जैसे कि देख सकते हैं, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि हमें अच्छी खासी बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है, स्विंग ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है। ये देखो, मैं आपको अच्छे से अभी ये लाइन बता रहा हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना। ये लेवल, ठीक है, ये लेवल देखो, ये कौन सा लेवल है, ये जो लाइन टू लाइन जा रहा है, ठीक है, कोई इसमें डिस्टर्बेंस खास नहीं है, ठीक है। मैं लाइन टू लाइन खींच रहा हूँ, इसको कहाँ पर अटका, 200 रुपये के आसपास, ठीक है। कितनी बार आप अगर ये ग्राफ ध्यान से देखोगे, इस चार्ट ने कितनी बार हमें वहीं से रिबाउंड दिखाया है। देखा, ये स्टॉक ने 200 पर आता है, 200 पर आते ही कुछ ही दिनों में वापस से रिबाउंड दिखाता है। देखो मैं इसको जूम करके बताता हूँ, ठीक है। जूम करके अगर हम देखें इस लेवल को देखो, यहाँ पर आया, ठीक है, यहाँ पर 200 को टच किया, 200 को टच करते ही ऊपर भाग गया। कितना रिटर्न दिया, अब ये रिटर्न आपको ये बोल रहा, आप अगर देखोगे ये रिटर्न कितना आया, 215 210 के आसपास आया, ठीक है। ये रिटर्न आ गया 215 के आसपास, ठीक है। अब 215 के आसपास का रिटर्न आप बोलोगे कि यार ये 15 रुपये बढ़ गया तो कौन सी बड़ी बात है, लेकिन एक बार आप ज़रा कैलकुलेट करके देखो, ठीक है।
200 रुपये का 10% होता है कितना, 20 रुपये, ठीक है। 20 रुपये हुआ 10% उसका। आपको ये अगर मान लीजिए कि आपने इस लेवल पर इसको बाई किया, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम क्या बोलते हैं, स्विंग ट्रेडिंग बोलते हैं, ठीक है, स्विंग ट्रेडिंग बोलते हैं। यहाँ पे आपने मान लीजिए कि बाई कर दिया, ठीक है, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टिंग भी बोल सकते हो आप इसको, आपकी मर्जी है जो बोलना है बोलो, लेकिन बात यह है कि थोड़ी भावनाओं को समझो, ठीक है। मैं कहना क्या चाहता हूँ, मैं कहना ये चाहता हूँ कि अगर आपको ये स्टॉक 200 के आसपास मिलता है और आप इसको ग्रैब करने की अपॉर्चुनिटी अपने पास रखते हो तो ये स्टॉक आपको वापस से कुछ ही दिनों में अच्छा खासा रिटर्न कमा करके दे सकता है, ठीक है। और कितना टाइम लगा, देखो मैं टाइम भी बता देता हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पर ये 200 के आसपास ये एग्जाम्पल ले लो, ठीक है, अभी रिसेंटली की बात करते हैं, ठीक है। रिसेंटली क्या हुआ था, मार्च में करीब करीब, ये कौन सी डेट थी यहाँ पर, मई में, सॉरी मार्च में नहीं मई में, मार्च में तो आया ही था लेकिन मई की बात करें तो 3 मई के आसपास ये डेट आप देख रहे होंगे यहाँ पर, <clears throat> 3 मई के आसपास ये 200 के आसपास ट्रेड कर रहा था, ठीक है। ये रहा, मैं इसको थोड़ा हटा देता हूँ, 200 के आसपास ट्रेड कर रहा था ये, ठीक है। यहाँ पर देखो ये 200 के आसपास ट्रेड कर रहा था, यहाँ पर कंसोलिडेट किया, यहाँ से वापस बाइंग अपॉर्चुनिटी, यहाँ से बाइंग अपॉर्चुनिटी दी स्विंग ट्रेडर्स को, यहाँ पर आके अटका है, ठीक है। यहाँ से वापस से प्रॉफिट बुकिंग आई, ठीक है, वापस से ऊपर गया, ठीक है। अब वापस से यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आती रहती है। तो ये स्टॉक की पैटर्न आप समझ रहे होगे कि इस तरीके से ये बिहेव कर रहा है, ठीक है। नीचे जाता है 200 पे, ऊपर आ जाता है। और ये कितने टाइम हुआ, ये तीसरी मई है, ठीक है। और अभी अगर इस पीक की बात करें इस कैंडल की, तो कब, 17 मई, तो कितने दिनों में, 15 दिनों में आपने इस स्टॉक में से ही, एक लौते स्टॉक में से 10 से 15% कमा लिया, ठीक है। और ये Stockmarket के लिए, Stockmarket के इन्वेस्टर्स और म्यूचुअल फंड्स को भी अगर कंपेयर किया जाए तो पूरे साल में म्यूचुअल फंड्स इतना रिटर्न नहीं दे पाते जितना आप 15 दिन में कमा रहे हो इस स्टॉक से। समझ रहे हो कि नहीं? इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपने हर बार ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब किया, कहीं कई बार देखो ये स्टॉक तो सीधा 220 225 तक भी गया है, तो बहुत ही बढ़िया रिटर्न आपको दे रहा है ये, कुछ ही एक महीने के अंदर अंदर आपको अच्छा खासा रिटर्न दे देता है, ठीक है, ये स्टॉक। तो कहने की बात यह है कि मैं मानता हूँ आईटीसी से कई सारे लोगों को, इन्वेस्टर्स को कंप्लेन है कि ये स्टॉक कभी आगे बढ़ता ही नहीं है, हमने 2-2 3-3 साल से इन्वेस्ट करके रखा है, जितना पैसा था उतना ही रखा है, कुछ खास फ़र्क आया नहीं है। इसकी साथ वाले स्टॉक जो अच्छी अच्छी कंपनी के अच्छी अच्छी कंपनीज थी, ठीक है, डाबर ले लो या फिर दूसरे FMCG companies ले लो, उन्होंने तो अच्छा खासा रिटर्न बता दिया। आईटीसी से भागता ही नहीं है यार, कितना करो ऊपर जाता है फिर नीचे आ जाता है, ऊपर जाता है। तो आपको है ना, हर स्टॉक की एक पैटर्न होती है, उस पैटर्न को अगर आपने समझ लिया तो आप हर एक स्टॉक से पैसा कमा सकते हो, प्रोवाइडेड क्या कि वो स्टॉक अच्छी क्वालिटी और अच्छे फंडामेंटल्स का हो, ठीक है। अगर फर्जी स्टॉक ले लोगे, पेनी स्टॉक ले लोगे, अगर आप बोल रहे हो कि आगे नहीं बढ़ रहा, तो वो तो भाई इसीलिए आगे नहीं बढ़ रहा क्योंकि वो पेनी स्टॉक है, फर्जी स्टॉक है, ठीक है, फंडामेंटल्स अच्छे नहीं है। लेकिन अगर मान लो कि आपके फंडामेंटल्स अच्छे हैं और उस स्टॉक में आपको अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स वो मार्केट में बेचते हैं, ठीक है। तो आप उनके स्टॉक्स अगर नहीं भी भाग रहे हैं तो आप उनकी साइक्लिक बिहेवियर, जैसे कि आईटीसी का साइक्लिक बिहेवियर है, ऊपर जाता है फिर वापस नीचे आ जाता है, ऊपर जाता है फिर वापस नीचे आ जाता है, ठीक है। तो इस साइक्लिक बिहेवियर का आप फ़ायदा उठा सकते हो, ठीक है, और रिटर्न अच्छा खासा जनरेट कर सकते हो। I hope आपको मेरी ये वीडियो समझ आई होगी। अब आईटीसी में क्या लेवल्स है मैंने आपको बता दिया। 200 वाला लेवल एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस है, अच्छा खासा सपोर्ट है, ठीक है, एक सपोर्ट बोल सकते हैं, ठीक है। रेजिस्टेंस तो ये ऊपर वाले लेवल है, ठीक है, ये सारे रेजिस्टेंस हो गए जो इनको रोकते हैं ऊपर जाने से, ये सपोर्ट हो गया, ठीक है। तो अच्छा खासा सपोर्ट है 200 का लेवल। अगर 200 के लेवल के आसपास फिर से अगर आईटीसी ट्रेड करता है, फिर वो 203 ले लो, 204 ले लो, ठीक है, ये सब भी चलेगा। 200 के आसपास ट्रेड करे तो ग्रैब करने की अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी, आप अपना थोड़ा बहुत पोर्टफोलियो का पैसा उसमें लगा सकते हो। और जैसे ही आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम मिलता है, 10-15 रुपये का मार्जिन मिलता है, आप एग्जिट मार सकते हो और अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो, ठीक है। ये हो गई swing trading advice. Long term के लिए आप स्टॉक में हो सकता है अभी तक चला नहीं है, लेकिन ये भी बात सच है कि जब भी कोई भी अच्छी क्वालिटी का स्टॉक लंबे समय तक कंसोलिडेट करता है किसी भी रेंज में, फिर जब वो भागता है तो हाथ में नहीं रहता है, ठीक है। बहुत ही तेज़ी से भागेगा जब ये अगर भागा तो की बात है, और भागेगा ही क्योंकि कंपनी का क्वालिटी और फंडामेंटल्स में कुछ खास दिक्कत नहीं है, कंपनी अच्छी है। तो आप इसको कुछ क्वांटिटीज़ अपने पोर्टफोलियो की इसको लॉन्ग टर्म के लिए रख सकते हो। बाकी मैंने आपको तरीका बता दिया किस तरीके से आप बाइंग कर सकते हो, ठीक। तब तक के लिए I hope मेरी वीडियो आपको समझ आई होगी। ऐसे कई सारे साइक्लिक स्टॉक है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना आपकी नज़र में भी ऐसा कोई स्टॉक हो तो आईटीसी के अलावा। मेरी नज़र में तो एक आध दो स्टॉक है, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि आपकी नज़र में है या नहीं। आप मुझे ज़रा कमेंट सेक्शन में बताइएगा और कौन सा स्टॉक है आईटीसी की तरह ही परफॉर्म करते हैं। तब तक के लिए मिलते हैं किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में। तब तक के लिए बी अ Happy Investors, हंसते रहिए, खेलते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ठीक है। और मिलते हैं वापस से एक और नए वीडियो में और एक और नए एपिसोड में। अगर आपकी कोई डिमांड हो जिस पर हम वीडियो बनाएं किसी स्पेसिफिक स्टॉक पर, तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। हमारी ऑडियंस डिमांड ऑडियंस पॉडकास्ट वाली सीरीज़ चल रही है, जहां पर हम ऑडियंस के कमेंट सेक्शन में मेंशन किए हुए स्टॉक्स पर और टॉपिक्स पर रिसर्च करते हैं और उन पर वीडियो बनाते हैं, ठीक। तब तक के लिए बी ए Happy Investor, मिलते हैं किसी और अच्छी वाली एपिसोड में। Bye bye.